आज आप सभी के लिए लेकर आए हैं कोहड़े की सब्जी, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी। हेलो फ्रेंड, मैं माला महेश्वरी gayatrikitchen में आप सभी का स्वागत है। तो इसको मैंने धो के अच्छे से इस तरीके से सूखे कपड़े से इसको पोंछ लिया। अब इस तरीके से बीच से कट कर लेते हैं। ये देसी कोहड़ा है और इसकी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है और मैंने सिंपल तरीके से मैं बता रही हूँ। तो इस तरीके से इसे छोटा-छोटा पीस मैंने पहले लंबे-लंबे इस तरीके से कट कर लेते हैं। देख सकते हैं, अगर आप छिलके नहीं खा रहे हैं तो छिलके छील लीजिएगा, लेकिन छिलके सहित ही अक्सर ये सब्जी बनाते हैं। इस, इस कोहड़े को कोई लोग कद्दू भी कहते हैं, काशी फल भी कहते हैं, तो इसे तो मैं कोहड़ा ही बोलती हूँ। ये बनारस में अक्सर इसे कोहड़ा ही कहते हैं और यूपी स्टाइल का ये सब्जी बहुत ही टेस्टी होती है। इसे शादी ब्याह में भी बनाया जाता है, बिल्कुल हलवाई जैसा। तो मैं सिंपल और आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी बनाने जा रही हूँ, तो आप वीडियो को स्किप मत करिएगा। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने बीज ऊपर का निकाल के इस तरीके से मैंने कोहड़े को कट कर लिया है सारे। अब एक एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो ये है पचफोरन एक चम्मच। पचफोरन इसमें सौंफ, राई, जीरा, मेथी, मंगरेल है, तो इसे पचफोरन कहते हैं। और एक चम्मच मैंने ये देसी हींग डाला है और तीन कटी हरी मिर्च, क्योंकि थोड़ा तीखा रहेगा तो बहुत ही टेस्टी लगेगा कोहड़े की सब्जी। तो इसे थोड़ा सा इस तरीके से चला लेते हैं। आप ये सब्जी ज़रूर एक बार बनाइएगा और बताइएगा कि कोहड़े को आपके इलाके या शहर में क्या कहते हैं। और दो मैंने इसमें सूखी लाल मिर्च डाल दी है, थोड़ा इसको चला लेते हैं। तो मिर्च का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। दो मीडियम साइज़ के मैंने बारीक प्याज कट कर लिए हैं। प्याज को भी इस तरीके से भून लेते हैं, थोड़ा प्याज का कलर चेंज हो जाए। गैस मैंने मीडियम पे ही रखा है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने चलाते हुए प्याज का कलर पूरी तरीके से चेंज हो गया है। अब इसमें मैं कटे हुए कोहड़े डाल दे रही हूँ। इस तरीके से बहुत ही जल्दी बन जाती है ये सब्जी। इस तरीके से देखिए, अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये जल्दी गल भी जा गल भी जाता है। शादी ब्याह में बनता है। आप इसे पूड़ी के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। तो एक बड़े साइज का हल्दी पाउडर डाला है एक चम्मच इस तरीके से, और नमक स्वाद अनुसार। अब इसे ढक के इस तरीके से पकने देते हैं। ऐसे क्या है, नमक ऊपर से डाल देंगे और हल्दी, तो हल्दी भी पक जाएगी और नमक से जल्दी ये कोहड़ा पक जाएगा। तो देखिए, एक बार चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कोहड़ा बहुत ही अच्छे से थोड़ा पक गया है, लेकिन अंदर से थोड़ा-थोड़ा कच्चा है। तो पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस कोहड़े को, तो और इसे थोड़ी देर ढक के इसे अच्छे से पकने देते हैं। तो थोड़ी देर बाद देख सकते हैं कोहड़ा गल गया है।
आपको दिखा दें, देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं आधी चम्मच गरम मसाला डाली हुई है, घर का गरम मसाला है, और वन थर्ड चम्मच मैंने इसमें चीनी डाला है, जिससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बने, खट्टा मीठा चटपटा। और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी ली है। अब इसे हाथों से इस तरीके से क्रश कर लेते हैं। ऊपर से मैंने इस तरीके से डाल दिया है और कटी हरी धनिया की पत्ती। तो ये देखिए यूपी स्टाइल का कोहड़े वाली सब्ज़ी बनके तैयार हो गया है और बहुत ही टेस्टी। और एक चम्मच मैंने नींबू का रस डाल दिया जिससे ये सब्ज़ी और टेस्टी बने। अब इसे अच्छे से मिक्स करके तो चलिए फटाफट एक प्लेट में सर्व करते हैं। तो देख सकते हैं सब्ज़ी का कलर बहुत ही बढ़िया आया है। तो इस तरीके से मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है। आप इसे पूड़ी के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा, लेकिन गर्मी का मौसम है तो आप रोटी के साथ ही खाइए, ऑयल ही ज़्यादा नहीं खाएंगे तो ज़्यादा ही अच्छा है। और जाते जाते मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और बताइएगा कि कोहड़े को आपके गांव या शहर में क्या बोलते हैं, तो एक बार ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.